हेलो एवरीवन, ठीक है। देखो आज जो है, आज हम आपके इंजन पावर के जो न्यूमेरिकल है वो सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे? इंजन पावर के जो न्यूमेरिकल है वो सॉल्व करेंगे, ठीक है। एक मिनट, ठीक है, ठीक है। देखो इंजन पावर के न्यूमेरिकल स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ ध्यान में रखना कि इसमें हम एक चीज़ का बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे। जैसे सपोज करो कोई भी एक थ्योरेटिकल वॉल्यूम है, ठीक है, मैंने बनाया हुआ था कि आखिर वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होती थी, एच अपॉन थ्योरेटिकल, ठीक है। वहीं से अगर थ्योरेटिकल वॉल्यूम ऑफ एयर का आप फॉर्मूला देखोगे तो वो क्या होता है, ए एल, ठीक है ना, that is a single cylinder, फिर ये मल्टीपल सिलेंडर के लिए, फिर ये एन बाई, फिर ये एन डैश होता है, ये एन बाई टू भी हो सकता है और वो, ठीक है ना, एन डैश लिख देते हैं, N dash in can be N by two four four stroke engine और N dash will be N equal to two stroke engine, ठीक है ना, ये चीज़ें पता होनी चाहिए। तो हमें ये ध्यान रखना है जो ये आपका थ्योरेटिकल वॉल्यूम है, ये किसी भी क्वांटिटी की बात करूँ, चाहे फ्यूल की चाहे एयर की, it represent the whole system, that is metre cube per minute में आता है ना। अगर मैं इंडिविजुअल की बात करूँ तो ये इंडिविजुअल होता है ए एल, तो इसका हम बहुत ज़्यादा यूज करेंगे। हमेशा ध्यान रखना, it's we represent the the quantity of the air which have been intaken for the whole system, it for the whole system, and if we want to calculate for the individual then it will be A into L. तो ये ध्यान रखना है हमें। तो अगर हम बात करें जैसे कोई भी क्वांटिटी है, लाइक फॉर फ्यूल, इट्स इफ हम अगर मैं इसको A L into N into N dash, then it's a individual injection, और ये जो है पूरा कंप्लीट इंजेक्शन है, इसकी यूनिट यही रहेगी मीटर क्यूब पर मिनट में, ठीक है ना। वो फ्यूल को भी आप डेंसिटी से करके मीटर क्यूब पर मिनट आ सकते हैं, बट ये ध्यान रखना A L represent the individual injection, ठीक है, ये हमें ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसका क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखो कुछ पावर की थर्टी टू न्यूमेरिकल्स रहेंगे इसमें, थोड़ी लंबी वीडियो रहेगी, इसको सॉल्व करते हैं। A diesel engine when operates with the biodiesel, ठीक है ना, एक इंजन है जिसमें बायोडीजल है और डीजल है, ठीक है। तो क्या है इसमें, ये है आपका ट्वेंटी परसेंट और एटी परसेंट क्या है, डीजल है, ठीक है। थोड़ी जल्दी जल्दी करेंगे क्योंकि ज़्यादा न्यूमेरिकल है। Develops a brake power of this with a brake specific fuel consumption of this. आपका brake specific fuel consumption given है पॉइंट टू सिक्स के जी पर किलोवाट, ठीक है, आर, राइट, इतने आपका फ्यूल कंजम्पशन हो रहा है। If the density of the biodiesel, biodiesel की डेंसिटी गिवन है eight eight eighty and the density of the diesel, diesel की डेंसिटी गिवन है एट फिफ्टी के जी पर metre cube. The amount of the biodiesel required to run of the engine for three hours, ठीक है। तो अगर देखो मेरे को पता है इतना मेरा फ्यूल कंजम्पशन हो रहा है, मेरे को पता है ब्रेक पावर कितनी है, टेन किलो वाट है, तो आपको टोटल फ्यूल कितना चाहिए, M F that is point two six, ये K G per kilo watt plus divide by R में, अगर मैं इसको टेन किलो वाट से मल्टीप्लाई कराऊंगा तो it will be two point six K G per hour, ठीक है। इतने अमाउंट ऑफ फ्यूल चाहिए। अब जो फ्यूल है वो उसमें फ्यूल में twenty percent by volume, twenty percent by volume ये है और eighty percent by volume diesel है, ठीक है। तो मतलब फ्यूल आपका दो कंपोनेंट से बना है। तो अगर मैं देखूं तो फ्यूल जो एम एफ आपका आया that is two point six K G per hour, और एम एफ क्या हो जाएगा, एम एफ आपका हो जाएगा कितने अमाउंट ऑफ उसमें ये है ठीक है, प्लस कितना आपका, कितने फ्यूल में आपका ये है, ठीक है। तो अगर मान लो कि मैं कंप्लीट फ्यूल का वॉल्यूम वी मान रहा हूँ तो वी ऑफ ये कितना हो जाएगा, यहाँ पे लिखा है भाई बाई वॉल्यूम 20% बायोडीजल है, तो it will be point two zero V, right. और डीजल की वॉल्यूम की बात करें तो वो कितना हो जाएगा, पॉइंट एट जीरो वी। मतलब अगर मैं टोटल वॉल्यूम वी माना है तो ये हो जाएगा पॉइंट टू जीरो वी और ये पॉइंट एट जीरो वी। और हमें पता है मास क्या होता है, मास आपका होता है डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, तो वॉल्यूम ऑफ ये कितना है आपका पॉइंट टू जीरो वी है। तो अगर हम इसकी एम निकालेंगे इसका, ठीक है, तो ये हो जाएगा 2.6। अगर मैं इसका मास निकालूंगा तो ये हो जाएगा volume, that is volume of this, तो it is point two zero V into density of biodiesel. Density of bio, biodiesel कितनी है, 880, तो ध्यान रखना 880 प्लस ऐसी ये point eight zero V into density of diesel कितनी है, 850। If you calculate the volume by this it will be 3.03 into ten square minus three metre cube plus divide by R, ठीक है। इसको लीटर में कन्वर्ट कर दोगे तो ये हो जाएगा 3.03, ठीक है, मीटर क्यूब में 1000 लीटर होते हैं, इंटू टेन की माइनस थ्री इंटू टेन की इंटू टेन की थ्री, तो ये हो जाएगा 3.03 लीटर पर आवर, राइट। ये अब इन्होंने पूछा क्या है, the amount of the biodiesel. पहली बात तो हमें सिर्फ ये पूछा है, हमें अमाउंट ऑफ फ्यूल नहीं पूछा, बायोडीजल पूछा है। ये हमारा टोटल वॉल्यूम आया है, पूरे फ्यूल का वॉल्यूम we है, right, it's the total fuel volume. अगर मुझे बायोडीजल का वॉल्यूम निकालना है तो हमें पता है बायोडीजल का वॉल्यूम कितना था, point two zero into V, तो point two zero into three point zero three litre per hour में है, लेकिन उसने बोला 3 घंटे तक, यानी अगर एक आवर में इतना हो रहा है तो 3 घंटे में कितना मल्टीप्लाई कर दोगे, तो ये इसका आंसर हो जाएगा point two into three point zero three into three. If you solve it, it it will come out to 1.82 litre. तो this much amount of the biodiesel that we for no, हमें इतना चाहिए कितने इसके लिए, अगर हमारा 3 घंटे तक इंजन रन होता है, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया 1.82, ठीक है, इजी क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन करते हैं। A 3 cylinder 4 stroke CI engine coupled with a turbocharger has a bore and stroke length of this. The engine is running with a volumetric efficiency of this, the air to fuel ratio the 14.9 ratio and the density of the air entering is the fuel consumption इसमें हमें निकालना है, ठीक है। तो हमें पता है फ्यूल कंजम्पशन कैसे निकलेगा। देखो पहले वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होती है, actual upon theoretical volume, right, actual upon theoretical volume. अगर मुझे एक्चुअल वॉल्यूम ऑफ एयर मिल जाए तो मेरे को एयर फ्यूल रेशियो पता था, मैं वहां से फ्यूल कंजम्पशन निकाल लूंगा। तो यही उसका पूरा आइडिया है। तो थ्योरेटिकल वॉल्यूम कैसे निकालोगे, थ्योरेटिकल वॉल्यूम आप निकाल लो, वो क्या होता है ए एल एन इंटू, अभी 4 स्ट्रोक है तो क्या हो जाएगा एन बाई टू, ठीक है। तो अगर आप करोगे तो एरिया आपका कितना हो जाएगा, एरिया आपका हो जाएगा पाई बाई फोर, जो डायमीटर है that is one twenty M M, that is point one two zero, length है पॉइंट वन थ्री जीरो, तो हो जाएगा pi by four into point one two zero square, length आपकी point one three zero, three cylinder, N आपका हो जाएगा सिक्सटीन बाई टू। तो जो थ्योरेटिकल वॉल्यूम है वो आपका आएगा three point five two eight metre cube per minute, ये आपका थ्योरेटिकल वॉल्यूम आ गया। अब इस थ्योरेटिकल वॉल्यूम को यानी मीटर क्यूब पर मिनट में निकाला है, इसको मैं केजी पर मीटर क्यूब में भी कर सकता हूँ, है ना? तो वो कैसे करोगे? तो जैसे थ्योरेटिकल वॉल्यूम है 3.528 मीटर क्यूब पर मिनट में आया है, डेंसिटी से क्या करोगे आप? अगर आप डेंसिटी केजी पर मीटर क्यूब से मल्टीप्लाई कर दो, डेंसिटी कितनी है? 1.2, तो डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर दो, metre cube metre cube will cancel हो जाएगा। तो थ्योरेटिकल वॉल्यूम जो आपका आएगा it will be 3.528 into 1.2, ये आपका किसमें आएगा? केजी पर आर में। 1.29 है, ये ठीक कर लेना, it is 1.29, ठीक है, नहीं नहीं 1.2 ही है, 1.2 ही है, इट इज 1.2 ही है, हाँ ठीक है। और अगर आप ये केजी पर मिनट में है, सॉरी ये किसमें है? केजी पर मिनट में, अगर मैं इसे केजी पर आर में मल्टीप्लाई करूँगा तो मैं सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई कर दूँगा, ठीक है। तो आप थ्योरेटिकल वॉल्यूम मैंने केजी पर आर में निकाला है, it will be 254.06 KG per hour, ठीक है। तो आपके पास थ्योरेटिकल वॉल्यूम ऑफ एयर आ गया, क्या आ गया? थ्योरेटिकल वॉल्यूम ऑफ एयर। अब वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी की मैंने 150%, तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी? 150 डिवाइड बाई 100, तो यहाँ से मैं एच निकाल दूँगा। तो अगर आप देखोगे तो the volumetric efficiency is the actual upon theoretical. Theoretical आपका कितना आया? 254.06 केजी पर आर में आया है, राइट। तो एक्चुअल और वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी? 1.5, ठीक है। तो अगर आप एक्चुअल निकालोगे तो एक्चुअल आपका हो जाएगा 254.06 into 1.5, it will be 381.09। तो आपका एक्चुअल जो आपका ये एयर ही आई है अभी, और आपको पता है फिर आपको एयर बाई फ्यूल दे रखा है, the air by fuel is 14.9 ratio 1, तो फ्यूल आपका हो जाएगा 381.09 डिवाइड बाई, फ्यूल इस साइड आएगा, ये एयर आपको पता ही है 381.09 डिवाइड बाई 14.9, तो आपका एयर आ जाएगा 25.57 के जी पर आर। यही इसमें पूछा था, 20 का राइट आंसर हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन करते हैं। A diesel engine of a tractor is required to start cold at this degree centigrade. The fuel has a auto ignition temperature of this, ठीक है ना, ये आपको पता है, ये आपका कंप्रेशन होता है, इसके बाद आपका इग्निशन स्टार्ट होता है, फिर आपका ये एक्सपेंशन होता है एग्जॉस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे इसका इग्निशन स्टार्ट होगा। The diesel engine of tractor is required to start cold, जो आपका स्टार्टिंग में टेम्परेचर है इट इज टी वन कितना है, माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड है। The fuel has a auto ignition temperature, जो इसका इग्निशन टेम्परेचर है वो कितना है, three fifty degree centigrade, T two जो है। But the minimum compression ratio must engine have to facilitate the starting. हमें कंप्रेशन रेशियो निकालना है सबसे पहले। हमें पता है, क्या पता है हमें, टी वन आपका कितना हो जाएगा, माइनस का twenty plus two seventy three. अगर आप इसको सॉल्व करोगे टू फिफ्टी थ्री केल्विन आएगा। ऐसे टी टू निकालोगे it will be three fifty plus two seventy three, ये आपका आ जाएगा सिक्स ट्वेंटी थ्री केल्विन। अब आप इसके बीच में लगा सकते हो अपनी इक्वेशन। आपको इक्वेशन पता है क्या होती है, टी टी वी की power gamma minus one equal to constant. तो टी टू वी टू की power gamma minus one is equal to T one V one की पावर गामा माइनस वन। बहुत सिंपल है। तो T two by T one क्या हो जाएगा, तो T two by T one will be V one by V two, ये साइड आएगा। We one by we to क्या हो जाएगा, R, R to the power gamma minus one. तो टी टू आपको पता है, टी वन आपको पता है, just you have to put the value, it will be six twenty three divide by two fifty three R to the power. अब देखो गामा यहाँ पे, ये गामा है, टेक गामा ऐसे one point three, one point three minus one. तो अगर आप यहाँ से आर निकालोगे it is come out, coming out to be twenty point one six three. तो ये आपका क्या हो गया, आर आ गया, ठीक है।
What it is found the test the engine consume this much diesel fuel per kilowatt per hour, what is the thermal efficiency. ठीक है, अब हमें थर्मल एफिशिएंसी निकालनी है। तो इंजन कितना कर रहा है, कंज्यूम कितना कर रहा है, पॉइंट टू फाइव। तो इट इज सपोज अब मैं ब्रेक पावर, अगर देखो कभी अगर गिवन नहीं है ना कौन सी थर्मल एफिशिएंसी निकालनी है, तो जनरली वो ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी पूछा है। Let the brake power is X, ठीक है, हमें पता है जो ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी क्या होती है, वो आपका होता है, that is the brake power divide by the fuel power, right. ये ब्रेक पावर क्या है, एक्स मानी है। फ्यूल पावर कैसे निकलती है, M F into C V से। अब एम एफ क्या हो जाएगा, आपको पता है एम एफ किसमें रखना होता है, यहाँ पे के जी पर सेकंड में, ठीक है। तो एम एफ निकाल लो के जी पर सेकंड में, आपको पता है zero point two five K G per hour per kilowatt, ठीक है। तो अगर मैंने ब्रेक पावर एक्स किलोवाट मानी है, ये एक्स किलोवाट है, राइट, इट्स एक्स किलोवाट, ठीक है। अगर हमने एग्ज्यूम करा है एक्स किलोवाट, तो ये किलोवाट से किलोवाट ही कैंसिल हो जाएगा, तो अगर मैं निकालूँगा हो जाएगा पॉइंट टू फाइव एक्स, ठीक है, और ये आ जाएगा के जी पर आर में, इसको कन्वर्ट करोगे तो थ्री सिक्स जीरो जीरो हो रहेगा, ठीक है। ये आ गया। कैलोरीफिक वैल्यू कितनी है, फोर्टी टू थाउजेंड किलो जूल, तो आपको बस वैल्यू पुट करनी है, तो ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी आपकी हो जाएगी एक्स, ये एम एफ हो जाएगा आपका ये zero point two five X, ठीक है, छत्तीस सौ यहाँ आ जाएगा, और सी वी आपका ये रहा forty two thousand kilo joule. ये, ये भी किलो वाट में रखा तो ये भी किलो जूल में रखा तो बैलेंस आउट हो जाएँगे। तो अगर आप ये सॉल्व करोगे तो ये आपका आएगा point three four two eight, approx thirty four point two eight percent. तो ये इसका ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी होगी। अगला क्वेश्चन करते हैं। The compression ratio of a C I engine sixteen है, एन आपका वन पॉइंट थ्री है, एन कितना है, वन पॉइंट थ्री है, ठीक है। तो अगर आपका एन वन पॉइंट थ्री है तो ड्यूरिंग द कंप्रेशन स्ट्रोक क्या है, the lowest thermal ambient temperature at which the engine would start on the diesel with a self ignition temperature. आपको पता है कि ये टेम्परेचर निकालना है जिसमें इंजन स्टार्ट होगा। यहाँ पे तो इग्निशन होता है कंप्रेशन के बाद, जो सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर है that is given at to be three eighty seven degree centigrade. सबसे पहले आप केल्विन में कन्वर्ट कर लो इसको, तो टी टू आपको हो जाएगा three eighty seven plus two seventy three, it will be six sixty kelvin. Again you will have to apply this, this formula लगाना है वहाँ पे, टी वी की पावर गामा माइनस वन क्या है, कांस्टेंट है। तो अगर आप यहाँ देखोगे तो टी वन वी वन की power gamma minus one is equal to T two V two की पावर गामा माइनस वन, तो T two by T one क्या हो जाएगा, अगेन are की पावर गामा माइनस वन। तो बस यही लगाना है आपको। तो टी टू आपको पता है, टी टू आपका हो जाएगा six sixty, T one you will have to calculate, the R is sixteen to the power gamma minus one, it will be point three. तो अगेन आप टी वन निकालोगे तो it will be six sixty divide by sixteen to the power point three. तो जो टी वन आपका आ रहा है it is coming out to be Two eighty seven point two eight, two eighty seven point two eight. तो अगर आप इसको केल्विन में निकालना चाहते हो तो two eighty seven point two eight minus का टू सेवेंटी थ्री, तो ये आपका हो जाएगा fourteen point two eight degree centigrade. तो ठीक है, ये सॉरी केल्विन में आएगा, जो भी आएगा केल्विन में आएगा, डिग्री सेंटीग्रेड में पूछा था fourteen point two eight degree centigrade, है ना। ये हमेशा ध्यान रखो, जब आप इस इक्वेशन में पुट करते हो तो केल्विन में होता है, चाहे आप रखो चाहे आप जो आउटपुट है। अगला देखो ये वही वाला आ गया था एवरेज वॉल्यूम ऑफ द इंडिविजुअल। हमेशा बता रहा हूँ ये थ्योरेटिकल वॉल्यूम अगर किसी भी चीज का है, that is A L N into N dash, the N dash will be N, the N dash will be N by two for two stroke, for four stroke. This known as the individual injection. देखो इसी क्वेश्चन में देखो, if a four cylinder four stroke diesel engine operates at 2000 RPM and uses 20 litre of the fuel per hour, मतलब जो पूरा सिस्टम है वो 20 लीटर ऑफ फ्यूल जो है पर आवर में भेजता है। The average volume of the individual injection, ठीक है, ये ए एल जो होगा इंडिविजुअल इंजेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे इंडिविजुअल इंजेक्शन का, ये बहुत ही आसान है, ठीक है। तो अब आप ये देखोगे तो इसको मीटर क्यूब पर मिनट में रखना हमेशा, ताकि ये चीज़ें जो है आसान रहें। तो 20 लीटर ऑफ द फ्यूल यानी 20 into ten to the power minus three, तो ठीक है, पर आवर में, यानी 60 यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, ये हो गया। अब ए एल आपको निकालना है, एन द फोर सिलेंडर और एन डैश कितना हो जाएगा, 2000 डिवाइड बाई 2, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से ए एल निकालोगे तो ए एल आपका आएगा ट्वेंटी इंटू टेन के minus three divide by sixty, ठीक है, फोर फिर डिवाइड होगा और 2000 डिवाइड बाई 2, तो जो आपका ए एल आ रहा है it is coming out to be eight point three three into ten to the power minus eight metre cube. अगर आप इसको एम एम में मल्टीप्लाई करोगे, टेन की और नाइन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये एम एम क्यूब में आ जाएगा, तब ये आपका हो जाएगा eighty three point three three M M cube. तो ये आपका ए इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है, ठीक है। और अगर ये किसी को समझना है कैसे फॉर्मूला आ रहा है तो देखो आपका ये जो फ्यूल है it is 20 litre of the fuel per hour में आ रहा है, ठीक है। फिर आपको पूरी मैकेनिक्स लगानी पड़ेगी, एक आवर में 60 मिनट होते हैं, राइट, और एक मिनट में जो है 200 बार ये घूम रहा है। आरपीएम का मतलब क्या है, राउंड पर मिनट, 200 आरपीएम जो है एक मिनट में हो रहे हैं। ये क्या है, एक उसके हो रहे हैं, तो ऐसे फोर सिलेंडर है तो फोर सिलेंडर में कितने हो जाएँगे, दिस, ठीक है। अब ड्यू टू हर सेकंड स्ट्रोक में आपका फ्यूल इंजेक्ट होगा हर उसमें, तो बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आप यहाँ से आइडिया लगा लोगे कि एक मिनट में इतना, इतने आपके ये हो रहे हैं, ठीक है ना, चक्कर हो रहे हैं, तो यहाँ से जो आप बैलेंस कर सकते हो, राइट, जस्ट आइडिया, वरना आपको याद वही करना है जो थ्योरेटिकल वॉल्यूम है, दैट इज ए, सबसे अच्छी ट्रिक है वो A L N into N by two, it's a individual injection, it is system injection, मतलब पूरा कंप्लीट सिस्टम एक मिनट में कितना कर रहा है और ये एक मिनट में कितना वॉल्यूम कर रहा है, ठीक है ना, ए एल आपका ये हो गया, तो यहाँ से आप कर सकते हो, सोच सकते हो मतलब उसको।
In a diesel engine with a variable compression ratio, the initial compression ratio is this ratio of the specific heat for the same uh, cutoff ratio, the compression ratio is increased. वो बोल रहा है कि पहले कंप्रेशन रेशियो 16 रेशियो 1 था, गामा 1.4 था। Again for the same cut off ratio, the cut off ratio is 4. अब what you have done, you have increased the compression ratio by 25%. It means 16 का पहले 25% निकालो तो 16 into 1.25 कर दिया, यानी अब 20 कर दिया है for the same cut off ratio. But आपने कंप्रेशन रेशियो 25% से इंक्रीज करा है, but the compression, the cut off ratio remains constant. What is the air standard में इंक्रीज कितना होगा? तो पहले आप यहाँ से एयर स्टैंडर्ड एफिशिएंसी निकाल दो। एयर स्टैंडर्ड एफिशिएंसी का फॉर्मूला कितना होता है? वन, मैं फॉर्मूला है लिख देता हूँ, one minus one R to the power gamma minus one rho to the power gamma minus one rho minus one divide by gamma. ये इसका फॉर्मूला होता है, तो आप लगा दो यहाँ पे 16 to the power gamma minus one, one point four minus one कितना हो जाएगा? पॉइंट फोर। फिर यहाँ पे rho one point four minus one, rho minus one three हो जाएगा और ये वन पॉइंट फोर। सिर्फ आपको वैल्यू पुट करनी है। तो जो पहले आपकी एफिशिएंसी आ रही है वो आपकी आ रही है point five three one five, अगर आप इसको सॉल्व करोगे। अब आपको are to ये रखना तो फिर से एफिशिएंसी का फॉर्मूला यही रहेगा। पहले आर आपका 16 था, अब आपका आर बीस हो जाएगा, तो it will be बीस, गामा माइनस वन हो जाएगा point four. Just you have to put the value, और कुछ भी नहीं है इसमें। 4 की power one point four minus one, three into one point four, ये तो सेम ही रहेगा। अब इसकी एफिशिएंसी निकालोगे तो it is coming out to be point five seven one five. तो पहले कितनी आ रही थी? पहले आपकी जो फर्स्ट केस में थी that is point five three one five, जो सेकंड केस में थी वो आपकी आ रही है point five seven one five. Increase कितना हो गया? Point five seven one five, जो कि फिफ्टी सेवन परसेंट ही है, और ये sorry fifty three point one five percent है, fifty seven point one five percent है, तो इन दोनों का डिफरेंस देखोगे तो फोर परसेंट इंक्रीज हो गया। Fifty seven minus fifty three अगर आप ये करोगे वन फाइव है, राइट, तो it will four percent increase. तो कितना हो गया इंक्रीज बाई फोर परसेंट डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। A six cylinder engine has a stroke, stroke दे रखा है वन थर्टी, डायमीटर दे रखा है one zero nine point four M M. The displacement of the engine at the compression ratio of the compression ratio रखा है सेवनटीन रेशियो वन। अब आपको पता है डिस्प्लेसमेंट के डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा, pi F और D square, that is area into L. अब यहाँ पे सिक्स सिलेंडर है तो ये सिक्स सिलेंडर का भी कंसीडर करेंगे तो एन, तो जैसे आपको यही कैलकुलेट करना है, एल आपका रख दो, वैल्यू रख दो एंड सिक्स, तो if you pi by four, D कितना है आपका point one zero nine four का स्क्वायर, एल आपकी point one three zero into six. If you solve it, it is coming out to be seven point three three nine के माइनस थ्री, और इसको सॉल्व करोगे तो सेवन पॉइंट थ्री थ्री लीटर, क्योंकि एक लीटर में टेन के माइनस थ्री मीटर के होते हैं। ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तो ऐसे ही बढ़ाते जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, हाँ, one kilogram of the air is subjected to the polytropic compression. वो क्या बोल रहा है आपका ये है, तो वन इसका पॉलीट्रॉपिक कंप्रेशन हो रहा है from a volume of V one आपका ट्वेंटी एट है, ठीक है, and a pressure P one आपका वन जीरो वन किलो पास्कल है।
To a volume of V two आपका टू है और प्रेशर जो पी टू है that is two mega pascal यहाँ पे आपका कंप्रेशन हो रहा है। एक्सटर्नल वर्क रिक्वायर्ड होता ठीक है, देखो एक्सटर्नल वर्क के अलग अलग फॉर्मूले होते हैं। अगर आप देखोगे आइसोथर्मल का अलग होता है वन कैन प्रूव इट और एडियाबैटिक का अलग होता है। तो उसने कंप्रेशन ने पूछा है तो यहाँ पे कौन सा होगा? ये एडियाबैटिक होगा। तो एडियाबैटिक का अगर आपको फॉर्मूला ड्राइव भी करना है तो आपको पता है, अगर जो वर्क डन होता है वो आपका होता है P D V V one से we to आप ड्राइव कर सकते हो, मैं आइडिया दे रहा हूँ पी वी की power gamma equal to constant है, ठीक है तो इसको सी मान लो। तो यहाँ पे क्या करो पी की वैल्यू क्या हो जाएगी? सी डिवाइड बाई वी की पावर गामा राइट तो यहाँ पे रख दो पी डिवाइड बाई सी की पावर वी की पावर गामा यहाँ से आप डिराइव कर सकते हो इसको। आप इंटीग्रेट करो वैल्यू पुट करो, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। तो जो वर्क डन होता है वो किसके लिए मैं बोल रहा हूँ? ये आपका हो रहा है एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए। एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए जो वर्क डन आता है, वो आपका आता है P two V two minus P one V one divide by gamma minus one ये ध्यान रखो, हर किसी के लिए अलग अलग होता है। आइसोथर्मल के लिए अलग होगा इसके लिए अलग होगा, ठीक है? ठीक है तो अगर हम देखें तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या है? वर्क डन का फॉर्मूला है आपका P two V two minus P one V one divide by gamma minus one for adiabatic process ठीक है तो आपको बस निकालना क्या है फिर इसमें? थोड़ा कुछ निकालना है। अब आपको वी वन वी वन सब पता है तो पी वन आपको पता है कितना है? One zero one V one आपका ट्वेंटी एट है। पी टू आपका टू मेगा पास्कल है, ठीक है तो इसको टू थाउज़ेंड किलो पास्कल बोल सकते हो, क्योंकि ये भी किलो पास्कल में है, ठीक है, किलो पास्कल। और वी टू कितना है आपका? टू। तो यहाँ पे लगा दो पी वी की बार गामा, सबसे पहले तो आपको गामा ही निकालना है तो पी वी की power gamma equal to constant होता है तो पी वन वी वन की power gamma is equal to P two V two की पावर गामा। तो पी वन आपका वन ज़ीरो वन है that is twenty eight to the power gamma तो पी टू टू थाउज़ेंड है and V two is two to the power gamma. तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो ये fourteen to the power gamma हो जाएगा, ये two thousand divide by one hundred one हो जाएगा, it will be nineteen point eight. तो अगर आप इसको लॉग लोगे तो हो जाएगा gamma L N fourteen is equal to L N nineteen point eight. तो गामा आपका हो जाएगा L N nineteen point eight divide by L N fourteen, it will be one point one three, ठीक है, वन पॉइंट वन थ्री आएगा। तो इसको यहाँ पे पुट कर दो, तो जो डब्ल्यू आपका हो जाएगा वर्क डन पी टू, ठीक है, अगर आप इसको करोगे तो हो जाएगा टू, इसको न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में रखते हैं, टू मेगा पास्कल है, टू हंड्रेड की सिक्स, वी टू कितना है, वी टू आपका ये रहा two minus ten into ten की power three, sorry one zero one है, वन जीरो वन टेन की power three into V one कितना है, वी वन आपका ट्वेंटी एट है, सिर्फ वैल्यू पुट करनी है, divide by one point one three minus one, ठीक है। तो ये आपका किसमें आएगा, इसमें पूछा है मेगा जूल में, तो मेगा जूल में टेन की सिक्स से डिवाइड कर दो, मैं डायरेक्ट आंसर निकाल रहा हूँ, बहुत आसान है। तो वर्क डन आप निकालोगे तो eight point nine four, eight point nine two mega joule आ रहा है, तो क्या हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो आप ऐसे कर सकते हो, ईजी क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन देखो। A two stroke four cylinder engine with this bore consume this much amount of the fuel. If the air fuel ratio is volumetric efficiency निकालनी है हमें। हमें पता है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होती है। वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी होती है हमारी actual volume divide by the theoretical volume. Theoretical volume का फॉर्मूला कितना होता है? A L N into N by two. ये मीटर के ऊपर मिनट में आएगा तो ये भी इसको मीटर के ऊपर मिनट में रखना, ठीक है। तो आप सबसे पहले थ्योरेटिकल वॉल्यूम निकाल दो, तो ये पता है pi by four D square D seventy five point zero seven five का स्क्वायर। देखो a cylinder with seventy five M M bore and stroke, यानी इसका बोर एंड स्ट्रोक दोनों सेम है, it is seventy five M M, तो एल भी आपका पॉइंट जीरो सेवन फाइव हो जाएगा। नंबर ऑफ सिलेंडर कितने हैं? फोर। आर पी एम कितना है? टू थाउजेंड, तो it will be two two thousand. अब इसमें डिवाइड बाई टू नहीं आएगा क्योंकि टू स्ट्रोक इंजन है, ये ध्यान रखो टू स्ट्रोक इंजन है, तो टू स्ट्रोक इंजन में डिवाइड बाई टू नहीं आएगा। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे pi four D square L into N, number of cylinder से मल्टीप्लाई करती है, हाँ, if you solve it it will come out to be two point six five zero seven metre cube per minute, ठीक है। तो आपका थ्योरेटिकल वॉल्यूम आ गया। अब आपको एक्चुअल निकालना है, तो आपको एक्चुअल तो पता है हम एयर फ्यूल रेशियो से निकालते हैं। एयर बाई फ्यूल रेशियो हमें दे रखा है थर्टीन रेशियो वन, हमें दे रखा है इतने के जी ऑफ फ्यूल, मतलब फ्यूल हमें दे रखा है that is thirteen K G per hour में, ठीक है। हमें तो हमें एयर मिल जाएगी यहाँ से, तो अगर मैं एयर के जी पर आवर में चाहता हूँ अब, तो एयर क्या हो जाएगी, fuel into this thirteen into thirteen, ये ट्वेल्व के जी है, सॉरी ये है ना ट्वेल्व के जी, तो ये अगर ट्वेल्व इंटू थर्टीन, तो एयर जो आपकी हो जाएगी it will be twelve into thirteen K G per hour, minute metre के सिक्स से डिवाइड करोगे तो किसमें आ जाएगी के जी पर इसमें मिनट में। अब मुझे इसको किसमें चाहिए, अगर मैं इसको यहीं पे डेंसिटी से डिवाइड कर दूं, कितना एक मिनट रुको, twelve into thirteen into sixty, अगर मैं डेंसिटी से डिवाइड कर दूं one point two nine, but unit balance करनी है आपको, के जी पर मीटर की डेंसिटी होती है, ये के जी पर मिनट में थी, राइट, तो के जी के जी कैंसिल, तो ये मीटर के पर मिनट में आ जाएगा। तो हमारा एक्चुअल भी आपका मीटर के पर मिनट में आ जाएगा। तो जो एक्चुअल एयर एयर आ रही है वो आ रही है आ रही है twelve into thirteen sixty into one point two nine, it will be two point zero one five metre cube per minute. तो आपके पास एक्चुअल भी आ गया, थ्योरेटिकल भी आ गया। तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी होती है actual divide by theoretical, the actual is 2.015, the theoretical is 2.6507. If you solve it, it is coming out to be 76.066, 76.06 या 76.05. ये आपका 20 का राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखो, A MF tractor operates at this RPM and uses 16.5 liter of the fuel per hour. What is the average volume of the this individual injection निकालना है फिर से हमें। हमें पता है इंडिविजुअल इंजेक्शन की आपकी एक ही चीज ट्रिक होती है। इसने बोला है 16.5 litre of the fuel per hour में करना है। तो मैंने बताया था आप क्वांटिटी लिखो वॉल्यूम, ये फ्यूल के लिए हो चाहे एयर के लिए हो, यहाँ पे लिखो ए एल इंटू एन अब ये देखो, सबसे बड़ी बात है ये M F one zero three five tractor और ये थोड़ा ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, है ना? तो M F one zero zero three five tractor होते हैं इट्स जनरली थ्री सिलेंडर ये आपको एज्यूम करना था वहाँ पे वहाँ पे आप कुछ भी एज्यूम करते हैं सब्जेक्टिव पेपर में क्या होता था, टीचर आपको मार्क्स देगा, आप सब कुछ लिख कर आएगा, अब आपको कुछ एज्यूम नहीं करना गेट में, वो उस समय 1990 1998 में आप सब्जेक्टिव पेपर आता था तो M five M five one zero three five tractor क्या होता है, ये फोर स्ट्रोक टाइप के इंजन होते हैं और थ्री सिलेंडर इंजन होते हैं जनरली जो ट्रैक्टर होते हैं। तो हम ये इसमें मानेंगे थ्री सिलेंडर। अब तुम्हें नहीं मानना, कोई पेपर आएगा सब लिख कर आएगा फोर स्ट्रोक इंजन, लेकिन वहाँ पे अगर आप एज्यूम करके लिखते तो वहाँ पे टीचर पूरे मार्क देता, because it's a subjective question paper, right, you will have to solve it. तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन पेपर चेक होता था, ठीक है। हमें ये यहाँ पे यही लगाना है, फोर स्ट्रोक माना तो एन बाई टू कर दो, राइट, बहुत सिंपल है। ये हमें पता है ये इंडिविजुअल इंजेक्शन है। अगर मैं इस फ्यूल को भी ले रहा हूँ तो यहाँ पे मैं इसको मीटर क्यूब पर मिनट में रखूँगा, जो ये इंडिविजुअल इंजेक्शन आएगा मीटर क्यूब में, यही मुझे कैलकुलेट करना है। तो 16.5 लीटर यानी मीटर में कन्वर्ट करोगे टेन के माइनस थ्री, पर मिनट में करोगे तो 60, यानी इतना फ्यूल तो मीटर क्यूब पर मिनट में आ गया। Is equal to A L मुझे कैलकुलेट करना है, क्योंकि ए एल आपका होता है इंडिविजुअल इंजेक्शन जिसको मीटर क्यूब में बोलते हैं। Number of cylinder three which we have assumed because it's M F one zero three five tractor. The RPM is 2000. Again it's a four stroke engine, so you will divide by the 2 because it's a N dash, right? So if you calculate the AL, यहाँ से आप AL कैलकुलेट करोगे ये आएगा nine point one six into ten to the minus eight, ये आएगा मीटर क्यूब में। अगर टेन की और नाइन से मल्टीप्लाई कराओगे तो एम एम क्यूब में आ जाएगा, ठीक है। तो ये ए एल आपका आ जाएगा ninety one point six M M cube. तो ये आपका हो जाएगा थ्योरेटिकल इंडिविजुअल इंजेक्शन। अब ये तो आ गया आपका पहला part. Assume a compression ratio of this and the engine displacement, ये, ये करेक्ट करना, the engine displacement is litre per minute है, ठीक है, the engine displacement litre per minute. What is the ratio of the clearance volume to the volume of an injection, हमें ये निकालना है। अच्छा, अब अगले क्वेश्चन में रखा था R is 16.7 ratio 1 and the engine displacement, जो हमें इंजन डिस्प्लेसमेंट गिवन है that is 4520 into ten की बाय माइनस थ्री लीटर पर मिनट में गिवन है। ये इंजन डिस्प्लेसमेंट जो थ्योरेटिकल वॉल्यूम है, तो वो कितना हो जाएगा A L N into N by two. वो फ्यूल के लिए था, ये उसके लिए है, ठीक है ना, एयर वाले के लिए। तो अगर आप देखोगे तो हाँ ठीक है। अब यहाँ से हम, हमें क्या निकालना है, what is the ratio of the clearance volume to the volume of an injection. Volume of injection हम निकाल चुके हैं ऑलरेडी पहले ही पार्ट से, हमें अब क्लियरेंस वॉल्यूम निकालना है। तो क्लियरेंस वॉल्यूम कैसे निकलेगा, मेरे को कंप्रेशन रेशियो पता है one divide by V S plus V C होता है, राइट। तो मुझे कंप्रेशन रेशियो पता है, अगर मुझे स्वेप्ट वॉल्यूम बताओ तो मैं क्लियरेंस वॉल्यूम निकाल लूँगा। So what you will have to calculate swept volume of the air, that is A L from this, right. तो ये हम कैलकुलेट कर लेंगे यहाँ से। तो अगर आप देखोगे तो ये जाएगा four five two zero into ten की माइनस थ्री, ठीक है, लीटर, हाँ ये लीटर में है तो टेन की माइनस थ्री से फिर मल्टीप्लाई करोगे, पर मिनट में है, बिल्कुल ठीक है। A L you will have to calculate again, the N will be three, the N will be two thousand, ये two thousand divide by two, that is the A L. What is this? This is for the swept volume, तो ये वी एस हो जाएगा। तो अगर मैं वी एस की बात करूँ तो आपका ये इसको कैलकुलेट कर लो तो ये आपका आ जाएगा four five to zero into ten के माइनस सिक्स, ठीक है, into two divide by six thousand. If you solve it the swept volume is coming out to be one point five zero ten के माइनस सिक्स मीटर क्यूब। अगर आप इसको एम एम क्यूब में कन्वर्ट करोगे तो हो जाएगा one five zero six, ten के नाइन से मल्टीप्लाई करा दो, one five zero six point six six M M M cube, ठीक है। तो आपके पास आ गया the swept volume is one five zero six point six six M M cube, ठीक है। अब आपको पता है आर क्या होता था, compression ratio is one plus V S by V C, the compression ratio is seventeen V S divide by V C. Now the V S is this, just put the value and V C will come out to be nine four point one five two five. तो आपके पास वी सी भी आ गया एम एम क्यूब में। और जो आपका अब आपको क्या निकालना है, what is the ratio of the clearance volume, तो clearance volume divide by the theoretical volume of an injection जो आपने पहले निकाला था। तो आपका ये वी सी ये रहा ninety four point one five two five, जो आपने पहले निकाला था, अ, फ्यूल का जो इंजेक्शन का निकाला था वो आपका आया था ninety one point six M M cube में। दोनों आप एम एम क्यूब में रखोगे यहाँ पर तो जो आपका रेशियो आएगा it is to be one point zero two seven, one point zero two seven ratio one, ठीक है। तो ये भी इजी क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, diameter and the stroke length given है, द क्लियरेंस वॉल्यूम गिवन है, estimated temperature of the air at the end of the compression. ये तो बहुत ही आसान है, जल्दी जल्दी कर देते हैं, ये तो मतलब बच्चों वाला खेल है। यहाँ पे एक टेम्परेचर गिवन है, diameter is ten and the length is twelve. If the clearance volume कितना है आपका फिफ्टी सिक्स है, estimated temperature of the end of the at the compression stroke, यहाँ पे टेम्परेचर निकालना है। टी वन आपको गिवन है ten degree centigrade, gamma is one point three eight, तो आपका जो आर होगा, आर क्या है आपका one plus V S by V C, ठीक है। तो आपको क्लियरेंस वॉल्यूम तो गिवन ही है, तो वी एस निकाल लो यहाँ से, वी एस क्या हो जाएगा pi by four D square into L, just you have to put the value pi by four D आपका है point one zero square, the length is point one two, the V S will come out to be nine point four two into ten की minus four, it will be nine forty two point four centimetre cube. अगर आप इसे कन्वर्ट करोगे तो ये आपका आ जाएगा nine forty two point four centimetre cube, the V C is fifty six, तो आर आपका यहाँ से आ जाएगा सेवनटीन पॉइंट एट टू। अब आपके पास आर आ गया तो यहाँ पे अपनी इक्वेशन लगा दो टी वी टू और गामा माइनस वन, तो हमें पता अगर आप ये लगाओगे तो T two V two three power gamma minus one is equal to T one V one की पावर गामा माइनस वन, तो T two by T one is equal to R to power gamma minus one. ये तो होता है R V one by V two compression ratio. तो आर आप निकाल चुके हो seventeen point eight two, gamma is one point three eight, तो जाएगा point three eight gamma minus one, T two T one is ten plus two seventy three that is two eighty three. अगर आप यहाँ से टी टू निकालोगे आ रहा है eight forty five point five kelvin. If you convert it to degree centigrade it will be five seventy two degree centigrade. ठीक है, अप्रोक्स आप कर लो, यहाँ से आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो। A tractor is equipped with a four cylinder four stroke engine and develops the 45 HP at this RPM. Calculate the torque developed in kg per meter. आपको पता है ये डेवलप्स का मतलब क्या है, ब्रेक, ब्रेक पावर, राइट। तो ब्रेक पावर कितनी डेवलप कर रहा है, 45 HP। अब हॉर्स पावर डेवलप कर रहा है, तो हॉर्स पावर है तो हॉर्स पावर ही लेंगे। तो इसे किलो पहले वोट में कन्वर्ट कर दो तो ये हो जाएगा 746। ब्रेक पावर क्या होता है आपका, two pi T N by sixty. बस ये तो करना है आपको। एन भी गिवन है, एन कितना है आपका 2000, वो 1200। Just you will have to calculate the torque. If you calculate the torque it will be 267 1.4 newton meter में आएगा। लेकिन आपसे पूछा क्या है केजी मीटर में, तो हो जाएगा 267.14, 9.8 से डिवाइड कर दो तो ये केजी मीटर में आ जाएगा, राइट। तो 9.8 से डिवाइड करोगे it will be 27.25 KG per metre. तो इसका आंसर हो जाएगा 27.25 KG metre. The next question is the volume of the fuel required for a single power impulse in any cylinder if the specific fuel consumption and the specific heat is this. ठीक है, हमसे क्या पूछा है उसने, the volume of the fuel required for a single power impulse in any cylinder, वही आपका ए एल निकालना है हमें सिंगल पावर के, सिंगल उस सिलेंडर के लिए, क्योंकि हमें सिस्टम का गिवन है, तो स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन ये पूरा सिस्टम का है, that is point two two K G per H P per hour. कितनी एच पी डेवलप हो रही है, 45 एच पी, तो कितने, कितने आवर में आ रहा है, एक घंटे में इतना आ रहा है। अब इसको भी मुझे मीटर के ऊपर मिनट में कन्वर्ट करना है। स्पेसिफिक ग्रेविटी गिवन है, स्पेसिफिक ग्रेविटी का मतलब क्या होता है, डेंसिटी ऑफ फ्यूल या density of dead substance divided by density of water. तो जो अगर मुझे फ्यूल की डेंसिटी निकालनी है तो क्या हो जाएगी, point eight. Density of water कितनी होती है, 1000। तो जो डेंसिटी ऑफ फ्यूल है कितनी हो जाएगी, 800 के जी पर मीटर क्यूब। ठीक है, तो ये 800 के जी पर मीटर क्यूब आ गई। तो अगर ये के जी पर आर में है तो अगर मैं 800 से डिवाइड करूँ के जी पर मीटर क्यूब में, तो के जी के जी will cancel out और आवर के जी का 60 कर दो। तो बस सिंपल कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा, मीटर के ऊपर मिनट में निकालना पड़ेगा, जो मैंने आपको बताया। तो आपको पता है जो फ्यूल के लिए केस में अगर आप थ्योरेटिकल वॉल्यूम निकालोगे fuel, it will be A L N into N by two, it will be also metre cube per minute. It represent the individual injection. Just you have to calculate in the volume of the fuel in the metre cube per minute. जो हमने निकाला था वो कैसे करा था, point two two K G per H P था, 45 से मल्टीप्लाई करोगे के जी पर आर में हो जाएगा, 60 से डिवाइड करोगे तो के जी पर मिनट में हो जाएगा, डेंसिटी से डिवाइड करोगे तो मीटर क्यूब मिनट में आ जाएगा, मीटर क्यूब मिनट में आ गया, right. Is equal to area into L, the number of the cylinder is 4, N is 1200 divide by ये 4 सिलेंडर 4 स्ट्रोक इंजन है, डिवाइड बाई 2। तो just you will have to calculate the A into L, it will be 8.58 into ten cube minus eight metre cube. ठीक है, अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आपका आएगा two point zero six into ten minus four. तो आपका ए एल इतना आ गया, एम एम क्यूब में करना टेन क्यूब नाइन से मल्टीप्लाई करा दो तो एम एम आपका आ जाएगा eighty five point eight eight M M cube. ये इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
If a four cylinder four stroke engine diesel engine operates at this revolution and uses this much litre of the fuel per hour, the average volume. मैंने बार बार ये क्वेश्चन करा चुका हूँ, तो वॉल्यूम ऑफ फ्यूल लिख लो आपका A L N into N by two, that is metre cube per minute में होना चाहिए। It's a individual injection. तो अगर आपको मीटर क्यूब पर मिनट में निकालना है, ट्रिक करनी है बस, 75 litre of the fuel per hour है तो 7.5 लीटर को टेन के माइनस थ्री कर दो, मीटर क्यूब में हो गया, पर आवर में सिक्स से डिवाइड कर दो, मीटर क्यूब पर मिनट में आ गया बस। A L you will have to calculate, the N again is 4, that is 200 divide by 2। तो ए एल आपको यहाँ से निकालना है। A L you solve it, it is come out to be 3.125 into ten के माइनस एट मीटर क्यूब। और इसको थोड़ा और सॉल्व करोगे तो 31.25 एम एम क्यूब, तो ये आपका हो जाएगा ए एल। The absolute air pressure in the cylinder of a diesel engine is this at the beginning of the compression stroke. The air is compressed, ठीक है ना, at the beginning, beginning of the compression stroke क्या है, P1 आपका 100 किलो पास्कल पर है, ये रहा। If the air is compressed 1 by ये V1 था, जो एयर है क्या V1 by 4 तक कंप्रेस्ड हो रही है, 1 by 4 of its volume, then the air pressure at the end of the stroke. The, the tricky part is the gamma is not given, ठीक है। अब इसमें क्या करोगे, अब इसमें लगाओगे P1 V1 की power gamma is equal to P2 V2 की power gamma. P1 given है 100, V1, V1 को V मान लो, E की power gamma, P2 you have to calculate, the V2 will be V by 4 to the power gamma, right. तो अगर आप देखोगे तो P2 आपका हो जाएगा 100 into the 4 to the power gamma. अब ये बात है कि गामा क्या मानोगे, अगर देखो गामा 1.4 रखते हो तो कोई, कोई भी ऑप्शन मैच नहीं हो रहा। सो the gamma सबसे पहले प्रीफरेबल 1.4 ही रहना चाहिए अगर क्वेश्चन में गिवन नहीं है। अब तो वो क्वेश्चन में देता है, अब तो गेट में क्लियरली मेंशन करते हैं, लेकिन अगर वो 1.4 से आंसर नहीं आ रहा, कोई भी आंसर मैच नहीं हो रहा, then you go, then you will go for the 1.3। तो P2 अगर आप 1.3 रखोगे, 100 फोर से पावर 1.3, तो ये आपका आ जाएगा six zero T point six two eight kilo pascal. ठीक है, इसमें कुछ कर नहीं सकते, गामा की वैल्यू गिवन नहीं थी। The volume inside a tractor is this, the universal gas constant is this, equivalent molar mass is, ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। मास ऑफ एयर निकालना है, P V is equal to N R T लगा दो बस, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ चीज़ें गिवन है। The pressure is 2000 kilo pascal, volume again the volume is given at to be 0.5 metre cube, N आपका होता है M by M, capital M is given है 29, आर गिवन है 8314। बैलेंस कर लेना, सब बिल्कुल चीज़ें बैलेंस हो रही हैं। टेम्परेचर आपको कैल्विन में रखना है, टेम्परेचर कितना है 27, तो 27 प्लस 273 it will be 300, ठीक है। तो अगर आप ये एम देखोगे 1.16 के जी आ रहा है, कितना आ रहा है ये M is equal to 1.16 के जी, ए इसका राइट आंसर हो गया।
अगला क्वेश्चन देखो, अ टर्बो चार्जर, चार्जर देखो इसमें ये थोड़ा डाउट है, I have solve it but I am not sure about it, ठीक है, क्योंकि मेरा कोई भी आंसर मैच नहीं हुआ इसमें। A turbo charger is to be installed in a diesel engine to provide a boost of this. देखो टर्बो चार्जर क्या करता है, वो आपका टर्बो चार्जर क्या करता है, हाई प्रेशर पर और हाई टेम्परेचर पर एयर भेजता है, एग्जॉस्ट गैस से ड्रिवन होता है, इट्स अ मैकेनिज्म, ठीक है। तो अगर हमें जहाँ भी, अ, एफिशिएंसी इंक्रीज करनी है, ठीक है ना, यहाँ भी हमें प्रेशराइज एयर चाहिए तो वो हम करते हैं। तो टर्बो चार्जर में कंप्रेसर वगैरह लगा होता है, तो वो बोल रहा है कि turbo charger is to be installed on a diesel engine to provide a boost of the one one kilo pascal, assuming that the ambient air entering the compressor, जो एम्बिएंट एयर एंटर कर रही है it is 20 degree centigrade and the pressure is 100 kilo pascal. इसको, इसको कहाँ से बूस्ट करना है, 100 से 110 किलो पास्कल का बूस्ट करना है। अच्छा, अगर प्रेशर इंक्रीज हो रहा है तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा, क्योंकि पी वी सी और गामा इक्वल टू कांस्टेंट है। सपोज करो P V equal to N R T कर लो, ठीक है ना, P is inversely proportional to the volume, right. If you increase the pressure the volume will automatically decrease, ठीक है। द वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी निकालनी है अब इसमें, and the compressor efficiency is 70%। तो सपोज करो यहाँ पे मैं V one amount of air भेज रहा हूँ, ठीक है, तो मैं देखना कि यहाँ पे कितना आपका निकलेगा, ठीक है, we to. तो अगर मैं देखो यहाँ पे we one भेज रहा हूँ तो मुझे पता है P one V one to the power gamma is equal to P two V two की power gamma equal to constant, ठीक है। गामा 1.4 लेंगे, कुछ क्वेश्चन में गिवन नहीं है, तो अगर आप गामा 1.4 लोगे तो आपको ये हो जाएगा पी वन गिवन है, पी टू गिवन है। It means if you increasing the P one from P two to this, how much volume will get decrease, right. तो यू आर कैलकुलेटिंग दिस। तो अगर आप ये निकालोगे तो P one is 100 divide by P two कितना हो जाएगा आपका 110, V two divide by V one to the power 1.4, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से सॉल्व करोगे we to तो ये आपका आ जाएगा point nine three four V one, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो टर्बो चार्जर ने क्या करा, ये 100 किलो पास्कल से आपका 110 किलो पास्कल तक इंक्रीज कर दिया, because it's supply या कंप्रेसर लगा हुआ था, यहाँ पे we one भेजा तो we to जो इसका due to this increase in the pressure the volume have decrease, it's actual volume, the volume how much 0.934, if you increasing the pressure the volume decrease, ठीक है। But you have designed the compressor for the 70%, it means for the V1, if you have designed the V1, the theoretically it should reduce to the 0.7 V1, right? The compression efficiency is 0.7%. तो क्योंकि कंप्रेस कर रहा है, कंप्रेशन एफिशिएंसी का मतलब कि अगर वो प्रेशर इंक्रीज करेगा तो वॉल्यूम डिक्रीज करेगा, right. If you increasing the pressure the volume will automatically get decrease. So अगर मैं we one amount भेज रहा हूँ तो इसको 0.7 we one तक डिक्रीज करना था due to efficiency, but actually what you have done this, तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या हो जाएगी एक्चुअल डिवाइड बाय दिस, तो हो जाएगी 0.934 V one divide by point seven V one, ठीक है। थोड़ा मुझे इसमें डाउट है, तो what I have solved it is coming out to be 133.42%, ठीक है। किसी को और सोल्यूशन मिले तो ही कैन मेल अस enquirygateforall@gmail.com, ठीक है, ध्यान रखना। 133.42% है as per my answer, and the gamma is also not given, ठीक है। ये भी एक प्रॉब्लम थी, गामा गिवन नहीं है।
अगला क्वेश्चन देखो, a gas with a mass of this has a volume of this at a 500 mm mercury the pressure and at 21 degree centigrade temperature using ideal gas law. आपको पता है P V is equal to N R T है। The trick of the question is you have to calculate the P with the help of this mercury. तो पी क्या हो जाएगा आपका रो जी एच, ठीक है। तो डेंसिटी तो बस आपको यहीं पे मल्टीप्लाई करना है, डेंसिटी गिवन है 13595.51, G is 9.8, the height, the height is 500 mm and is 0.50, ठीक है। तो it will calculate, it will calculate, it will coming out to be 66615.5, ठीक है। तो आपका प्रेशर आ गया, अब यहाँ पे आपको पुट कर दो, तो 6666, राइट, नहीं नहीं तीन सिक्स है, फिर one five, one five point five. Volume कितना है, वॉल्यूम है आपका, हम्म, has a volume of this 3.5 minus 3, N क्या हो जाएगा, M by M, M by M, R कितना है, आर आपका गिवन है 8314 and the temperature is 21 degree centigrade. तो अगर आप कन्वर्ट करोगे 21 प्लस 2273, it will be 294, तो ये 294 हो गया, ठीक है। आपको मोलर मास निकालना है, मास भी गिवन है, तो एम भी गिवन है 3.06 minus 3, you can calculate the capital M. तो कैपिटल एम अगर आप यहाँ से कैलकुलेट करोगे it will coming out to 32.08, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो गया। आसान क्वेश्चन था ये भी। अगला क्वेश्चन देखो, engine test revealed at a cylinder pressure, ठीक है ना, सिलेंडर प्रेशर मतलब कम ये वाला PC at the end of the compression stroke and normal cranking speed is approximately related to the atmospheric pressure and the compression ratio is this. इसमें गिवन है द पीसी, अगर आप देखोगे ये जो होता है आपका, ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, इट इज कंप्रेशन प्रेशर होता है, राइट। तो इसमें गिवन है PC is equal to P A R C bar 1.28, जो होता भी है P C by P A, R आ जाता है P two by P one, याद करो। Compute, compute the fuel cut off ratio in a diesel engine as an absolute pressure of this and the gauge pressure of this, ठीक है। तो अब आपको पता है, अच्छा अब आपको यहाँ ये वॉल्यूम है पी है, आपको पता है कंप्रेशन प्रेशर ज़्यादा होगा, तो ये कंप्रेशन प्रेशर हो गया that is 3377 and the gauge pressure, absolute pressure is 100, R to the power 1.28। बहुत आसान है, assuming a thermal efficiency of this, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या निकालना है, फ्यूल कट ऑफ रेशियो निकालना है। सबसे पहले आप आर निकाल लो यहाँ से, तो सबसे पहले अगर आप आर निकालोगे तो हो जाएगा 3377 डिवाइड बाई 700, ठीक है। और ये गामा यहाँ पे गिवन है 1.28, तो हो जाएगा 1 की पावर डिवाइड बाई 1.28। तो अगर आप आर सोल्व करोगे it is coming out to be 15.637। तो आपका कंप्रेशन रेशियो तो बहुत आसानी से आ गया, the compression ratio is 15.637। Now the efficiency is 1 minus 1 to the power R to the power gamma minus 1 rho to the power gamma minus 1 rho to the power minus 1 divide by gamma, ये फॉर्मूला है। तो एफिशिएंसी गिवन है कितनी है, 32% ऑफ द इंजन, तो यानी 0.3 हो जाएगी ये एफिशिएंसी। 1 माइनस आर आपको पता है 15.637 gamma minus 1, gamma 1.28 है तो 1.28 माइनस 1 0.28, rho you have to calculate that is 1.28 minus 1 rho minus 1 divide by one point two eight ठीक है, आप इसको यहाँ से सॉल्व कर सकते हो, एक इक्वेशन बनेगी, आपको वैल्यू पुट करके ही करना पड़ेगा। तो if you solve it, मैंने भी से सॉल्व करी है तो हो सकता है कुछ गलती हो, ठीक है। तो अगर आप देखो इक्वेशन आप चेक कर लेना कैलकुलेशन इसकी, जो मेरी इक्वेशन बन रही थी rho to power one point two eight minus one point eight seven nine rho plus zero point eight seven nine zero four is equal to zero. If you balance it rho के और बारह रखोगे तो आंसर आ जाएगा बारह इलेवन पॉइंट फाइव। जनरली आप क्वेश्चन ऐसा नहीं आता है क्योंकि आप वैल्यू चेक नहीं कर सकते ठीक है। तो ये ध्यान रखना है उस समय क्वेश्चन आता है सब्जेक्टिव में, ठीक है, बहुत ज्यादा प्रैक्टिस मत करना इसके चक्कर में। It's a very easy question, just the calculation is difficult, it's not a quadratic question, आपको वैल्यू पुट करके ही आंसर निकालना पड़ेगा, ठीक है। आप कैलकुलेशन थोड़ी चेक कर लेना इस क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कैलकुलेट द बीएचपी। हाँ देखो इस क्वेश्चन में थोड़ा डाउट हो गया था, हमेशा ध्यान रखो अगर आपके सिलेंडर डायमेंशन गिवन है तो जो पहला वाला होता है वो डायमीटर होता है, फिर ये लेंथ होता है। जैसे गिवन है this 12.5 into 15 centimeter and then the diameter will be this and the length will be this. Mean effective pressure given है, ठीक है। The speed of the camshaft is this, the mechanical efficiency is, आपको बीएचपी निकालनी है, ब्रेक हॉर्स पावर, राइट, ठीक है। और two cylinder four stroke internal combustion, the mean effective pressure is this and the speed of the crankshaft is this. आपको पता है इंडिकेटेड मीन, आपको पता है इंडिकेटेड पावर क्या होती है, ये होती है प्लान, राइट, इंटू एन, ठीक है। अब ये फोर स्ट्रोक इंजन है तो एन बाई टू हो जाएगा, है ना, तो यहाँ से निकाल सकते हो। अब प्रेशर आपको गिवन है कितना, सेवन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, तो उसको न्यूटन पर मिनट में कर दो, seven into nine point eight, newton में आ गया, सेंटीमीटर को करोगे टेन के और माइनस फोर। बहुत ही आसान चीज़ें हैं। ये आपका हो जाएगा डायमीटर डी और ये आपका हो जाएगा एल, तो लेंथ आपकी है point one five, the area is pi by four into point one two five का स्क्वायर। एन जो कैपिटल एन है it is one two zero zero divide into two, जो आपका स्मॉल एन है इट इज टू, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से I P निकालोगे, ठीक है, आ, इसको सिक्सटी फोर डिवाइड कर देना, सिक्सटी फोर डिवाइड कर देना, ठीक है, तो आपकी आपकी पावर जो है वॉट में आ जाए। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे it is coming out to be two five two five five watt, आपके पास इंडिकेटेड पावर आ गई, ठीक है। अगर मैं इसको एच पी में निकालूं तो सेवन फोर्टी सिक्स से डिवाइड कर दूं तो एच पी में आ जाएगी, it is coming out to be thirty three point eight five H P. तो यहाँ now the mechanical efficiency is brake horse power divide by indicated horse power, तो ब्रेक हॉर्स पावर कितनी हो जाएगी thirty three point eight five into जो इंडिकेटेड जो एफिशिएंसी कितनी है पॉइंट सेवन फाइव से मल्टीप्लाई कर दो। तो अगर आप पॉइंट सेवन फाइव से मल्टीप्लाई करोगे it is will twenty five point three nine, तो ये इसका राइट आंसर हो गया। इजी क्वेश्चन था। The average firing interval of a six cylinder four cycle engine is, आपको पता है फायरिंग इंटरवल जो फोर स्ट्रोक इंजन के लिए वो होता है seven twenty by N, two stroke engine के लिए थ्री सिक्सटी बाई एन, तो seven twenty divide by N, six cylinder six cylinder divide कर दो, वन ट्वेंटी डिग्री आ जाएगा। ए इसका राइट आंसर हो गया।
The volumetric efficiency और टर्बो चार्जर टर्बो चार्जर की मैंने बताया था, जो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी होती है वो कितनी होती है? नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट होती है। तो ए इसका राइट आंसर हो गया। ये आपको ध्यान रखना। और टर्बो चार्जर क्या करता है आपका? टर्बो चार्जर आपका स्केवेंजिंग को इंप्रूव करता है और ये किसके द्वारा रन होता है? एग्जॉस्ट गैसेस से। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। दो पॉइंट ठीक है? The firing order of the four stroke four stroke आपको पता है जो फोर स्ट्रोक का फायरिंग ऑर्डर होता है वो क्या होता है? वन थ्री फोर टू ठीक है? तो इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। कनेक्टिंग रॉड किसकी बनी होती है? कनेक्टिंग रॉड आपकी ड्रॉप फोर्ज स्टील की बनी होती है, ये ध्यान रखना है आपको। ठीक है? ये पूछा गया था। तो ए हो गया इसका, ये मैंने पढ़ा चुका हूँ। The brake specific fuel consumption देखो इस क्वेश्चन को करने से पहले ना एक बार इसका क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ये वाला। The specific fuel consumption of diesel engine आपको पता था, मैंने पढ़ाया था डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन का स्पेसिफिक मैंने बताया था पेट्रोल का स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन ज़्यादा होता है जनरली 200 से 290 तक होता है, और इसका कितना होता है 160 से 200 तक, ठीक है। ये किसमें आया था? ये आपका आया था ग्राम पर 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 किलोवाट था, राइट, ग्राम तो पर किलोवाट था, एक मिनट, अच्छा इसमें मुझे थोड़ा कंफ्यूजन हो गया, ठीक है। तो देखो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसमें ना मैंने एक चीज़ गलत पढ़ा दी थी, जो मैंने वो करेक्शन भी कर दिया है, ठीक है। क्या देखो जो आपका स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन होता है, स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन वो आपका डीजल इंजन का कम होता है, पेट्रोल इंजन का ज़्यादा होता है, ठीक है। लेकिन होता कितना है, तो डीजल इंजन का जो मैंने पढ़ाया था 160 टू 200 राइट ग्राम पर बीएचपी है, यहाँ पे किलोवाट नहीं है, इट्स पर बीएचपी पर आर, तो ये ध्यान रखना हमें, ठीक है। और इसका कितना था 200 से 290 ग्राम पर बीएचपी पर आर, ये हमें ध्यान रखना है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं इसके में, जैसे इसमें पूछा कि इसमें केजी पर एचपी पर आर में, केजी में पूछा है तो 160 से 200 है, तो राइट, तो अगर आपका ये 160 से 200 ग्राम पर बीएचपी है, राइट, तो किलोग्राम में करोगे तो टेन माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो यानी हो जाएगा point one six two point two K G पर बीएचपी पर आर, तो बिल्कुल ठीक है। तो ये आपका ये हो जाएगा बीस का राइट आंसर, ठीक है। अगर मुझे इसको किलोवाट में कन्वर्ट करना है तो कैसे करोगे, 160 से 200 है आपका ग्राम पर बीएचपी पर आर में, ठीक है। आपको पता है एक हॉर्स पावर में कितने होते हैं, seven watt, seven forty six watt होते हैं, या फिर point seven four six kilo watt होते हैं। तो इफ यू अगर आप बीएचपी को कन्वर्ट करोगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, पॉइंट सेवन फोर सिक्स से डिवाइड करना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। तो हो जाएगा वन सिक्सटी टू हंड्रेड को अगर आप करोगे पॉइंट सेवन फोर सिक्स तो इसकी अपर रेंज और लोअर लोअर रेंज आ जाएगी, ठीक है। जैसे ये वाला क्वेश्चन आया था ट्वेंटी फोर, जैसे पूछा है the brake specific fuel consumption होता है कंप्रेशन इग्निशन, ये किससे पूछा है किलोवाट आवर में, तो हमें पता है वन सिक्सटी टू हंड्रेड कितना होता है ग्राम B H P per hour होता है। लेकिन पूछा किसमें यहाँ पे किलो वोट में है, तो वन बी एच पी में कितने होंगे आपके? Point seven four six kilo watt होगा, राइट। तो ये जाएगा one sixty divide by point seven four six, जो लिमिट आई जाएगी two hundred divide by point seven four six. तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे, ठीक है, सॉल्व कर लेते हैं, two hundred divide by point seven four six, तो आपको आ जाएगा two sixty eight, right, two sixty eight point zero nine. अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो हो जाएगा one sixty divide by point seven four six, ये आपका आएगा टू वन फोर, ठीक है। तो अप्रोक्स जो है आपका सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, दो सौ से दो सौ पचास अप्रोक्स बोल सकते हो, ठीक है। तो ये इसका आपका आंसर कितना हो जाएगा, सी, ठीक है। तो ध्यान रखना किससे पूछा गया, तो फिर से बोल दूं कितना होता है, बस आप एक ही चीज याद करके जाओ, one sixty से two hundred gram पर B H P per hour, ये आपको याद करके जाना है, ठीक है। The two possible firing order of the four stroke engine, जो टू पॉसिबल फायरिंग ऑर्डर है वो कौन कौन से हो सकते हैं आपके, अगर आपको बताओ वन थ्री फोर टू और वन टू फोर थ्री, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। The volumetric efficiency of a natural aspirated diesel engine, जो मैंने बताया था volumetric efficiency spark ignition engine की कितनी थी, एटी टू एटी फाइव परसेंट, और जो डीजल इंजन की उसकी कितनी होती है, एटी फाइव टू नाइन्टी परसेंट। तो ये आपको ध्यान रखना कितना हो जाएगा इसका answer, eighty five to ninety percent. Find the peripheral force on the level of the Prony brake dynamometer and the brake power of the prime mover running at this, the length of the lever of the dynamometer is this, and the weight of the pan balance method and the tare is this. आपको क्या निकालना है यहाँ पे, पेरिफेरल फोर्स निकालना है। तो आपको पता है ब्रेक पावर क्या होती है, two pi T N into sixty, और जो आपका टॉर्क होता था प्रोनी ब्रेक में होता था ना, gross weight into arm length, याद करो। और जो ग्रोस वेट निकलेगा वो कैसे निकलेगा, पेन बैलेंस माइनस टेयर से, राइट। तो अगर आप यहाँ से करोगे तो ये जाएगा thirty seven minus seven into thirty K G, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से टॉर्क निकालोगे तो हो जाएगा थर्टी, ये के जी में फोर्स को न्यूटन में कन्वर्ट करोगे तो नाइन पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करोगे, राइट। तो टॉर्क आपका हो जाएगा thirty into nine point eight, sorry force thirty into nine point eight, it will be two ninety four newton की फोर्स हो गई। जैसे आपको वैल्यू पुट करनी है तो अगर आप ब्रेक पावर कैलकुलेट करोगे यहाँ से, एक तो पहले पेरिफेरल फोर्स निकालनी थी, ठीक है, हाँ पेरिफेरल फोर्स तो निकाली, टू नाइनटी फोर न्यूटन आई है, ठीक है, और हम ब्रेक पावर भी निकाल देते हैं। ब्रेक पावर निकालोगे टू पाई टी, तो टॉर्क हो जाएगा two ninety four force into arm length, वो कितना, length of the lever is one point four, ये रहा टू पाई टी, एन कितना है आपका seven fifty divide by sixty. So if you solve it, brake power ये आपकी आ रही है three two three two six watt, ठीक है। यहाँ से जो है क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। अगला क्वेश्चन करते हैं, डायनामोमीटर क्वेश्चन लिया। अब Prony brake dynamometer required a balancing force of this, यहाँ पे डायरेक्ट बैलेंसिंग फोर्स दे दिया, F B is is forty two kilo newton, arm length is point seven six, which runs as this, the power output is again the brake power कितनी हो जाएगी? 2 पाई टी, the T कितना हो जाएगा? Force into length into N by 60, तो हो जाएगा 2 pi that is 42 into point seven six into thousand divide by 60। तो अगर आप यहाँ से कर-, करोगे इट विल बी, तो 1000 से डिवाइड भी कर दो, किलो वाट में पूछ रहा है वो, तो इट विल बी 6.02 किलो वाट। ये डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। A four cylinder four stroke CI engine develops this much amount of the power at this much RPM when tested with the Prony brake dynamometer with the arm length of this. Compute the brake net reading in the scale in the Newton and the torque in the Newton meter. Again आपको पता है ब्रेक पावर क्या होती है, 2 pi T the force into arm length into N by 60, right? The brake power is 50 kilowatt and into 50 into 10 to 3. The 2 pi, the force you will have to calculate. The arm length is 95, that is 0.95. The N is 2500 and the 60. So if you calculate the force, the force is coming out to be, if you calculate, हाँ अगर आप फोर्स कैलकुलेट करोगे यहाँ से ना, एक मिनट पहले आप टी कैलकुलेट कर लो, ठीक है ना, आसान रहेगा, मैंने ऐसे ही कर रखा है क्योंकि कैलकुलेशन थोड़ी वैसे जाएगी। तो अगर आप टॉर्क कैलकुलेट करोगे तो 190.3 न्यूटन पर मीटर आ रहा है। एक मिनट, हाँ ठीक है, टॉर्क कैलकुलेट करोगे तो कितना आ रहा है, two ninety, ninety point three newton metre, ठीक है। तो हाँ बस फोर्स क्या हो जाएगा, torque divide by this arm length. बच्चों वाली चीजें हैं, 190.3 आर्म लेंथ कितनी है आपकी, 0.95, तो जो आपकी फोर्स आ रही है तो force is coming out to be 200.3, ठीक है, न्यूटन। यहाँ से आप कर सकते हो, ठीक है, आसान क्वेश्चन है, कुछ ज़्यादा इसमें कोई डिफिकल्ट है नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Four cylinder four cycle diesel engine है, the cylinder bore of this, the piston is this, the engine develops this much power at this RPM when coupled to a dynamometer. At the same speed with the fuel shut off, the tractor engine required this much amount to motor it. ठीक है, जब फ्यूल शट ऑफ हो गया, फ्यूल की कोई पावर सप्लाई नहीं हो रही है, ठीक है ना, फ्यूल शट ऑफ, तो ट्रैक्टर जो कंटिन्यूअस रन करने के लिए इतनी चाहिए, यानी फ्रिक्शन पावर है, right. During the test this much amount was developed, the engine uses this. हमें क्या निकालना है, इंटीग्रेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे इंटीग्रेटेड पावर निकालनी पड़ेगी, वो क्या हो जाएगी आपकी brake power plus friction power. The brake power, the engine power develops this and the power available at the flywheel it this, the friction power it is 7.5। तो जो इंटीग्रेटेड पावर है वो आपकी हो जाएगी 51 किलोवाट, राइट। तो आपके पास आई एच पी आ गई, कितनी आ गई आपके पास, आई एच पी आ गई, सॉरी इंटीग्रेटेड पावर आ गई किलोवाट में, आई एच पी नहीं है तो इंटीग्रेटेड पावर 51 किलोवाट, ठीक है। तो अगर मुझे यहाँ से इंटीग्रेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर निकालना हो तो आपको पता ही क्या हो जाएगा, P L A N into N by, ठीक है, फोर स्ट्रोक है तो N by two into sixty. Plan वाला फॉर्मूला लगाना है सिंपल, तो 51 इंटू टेन की पावर थ्री वॉट में pressure you will have to calculate, the stroke length, the stroke length is given to be 100 M M, that is point hundred M M को कन्वर्ट करोगे ठीक है, एक मिनट, पॉइंट वन जीरो आ जाएगा, राइट। हाँ, area pi by four D, diameter again is point zero nine, point zero nine square, the RPM is 2300, the cylinder is 4, just you have to pull the value 2 into 60. If you calculate the P, the P is come out to be 1045655.665। ये आपका इतना P आ गया न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में, ठीक है। तो आपको जो है इंटीग्रेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर तो मिल गया। अब क्या निकालना है, इंजन थर्मल एफिशिएंसी। अगर आपसे सिर्फ इंजन थर्मल एफिशिएंसी पूछा है, it mean it is asking about the brake thermal efficiency. Brake thermal efficiency क्या होती है, brake power divide by the fuel power. Brake power आपको गिवन है 43.5 kilowatt. The fuel power you have to calculate. The fuel power निकलती है M F into C F से। एम एफ आप अपना केजी पर सेकंड में रखो। The calorific value of the fuel is given to be 45 megajoule, तो ये तो गिवन है 45 इंटू टेन की पावर 6 जूल पर केजी, ठीक है। अब आपको ये निकालना है M F fuel per second, KG per second में। तो केजी पर सेकंड में कैसे निकालोगे एम एफ? देखो एम एफ आपको गिवन है 55.5 लीटर इतने आर में आता है, तो लीटर को कन्वर्ट करोगे टेन के minus three, it will be metre cube plus divide by R में, यानी 36 से डिवाइड करोगे तो मीटर क्यूब पर सेकंड, मतलब this much amount of the fuel is going it, right. The density of the fuel is this 0.835 KG per litre, एक लीटर में ten minus three metre cube होते हैं, यानी 835 केजी पर मीटर क्यूब डेंसिटी है, राइट। तो अगर मैं यहाँ से 835 से मल्टीप्लाई करूँ तो ये केजी पर मीटर क्यूब हो जाएगा, तो आपका ये आ गया फ्यूल केजी पर सेकंड में। तो जो एम एफ आपका आया है, तो again if you calculate the M F, the M F will be 15.5 minus three into eight thirty five divide by three six zero zero, ठीक है। हाँ, तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे केजी पर सेकंड में आ जाएगा, तो M F will be 3.595 into minus three. Now the brake thermal efficiency is brake power divide by the fuel power. The brake power you have calculated, that is the 43.5 kilowatt, fuel power MF 3.595 minus 3 into the calorific value of the fuel. The calorific value of the fuel is 45 megajoule. The 45 10 की पावर 6 MF into this, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से सॉल्व करोगे ये आपका आ रहा है 0.2681, इट मीन्स 26.81% जो है आपकी एफिशिएंसी आई है, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। इसमें इतने ही क्वेश्चन है। Thank you very much.